Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बहुत अच्छी खासी डिपार्टमेंट की तरफ से सरकारी नौकरी की वैकेंसी रिलीज की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is massive opportunity. Vacancy निकाली गई है HAL यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से। एक फैक्ट्री है, हेलीकॉप्टर फैक्ट्री, वहीं से वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पर हेलीकॉप्टर की असेंबलिंग होती है, उसी डिपार्टमेंट में आपकी सरकारी नौकरी लगने वाली है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड आपको वैसे भी पता है, हमारे भारत के लिए डिफेंस सेक्टर के लिए एक बहुत बड़ा रोल अदा करती है HAL। HAL तरह तरह के हेलीकॉप्टर विमान, जो लड़ाकू विमान होते हैं, वो सब का मैन्युफैक्चर करती है और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में हमारी भारतीय रक्षा प्रणाली में इनका अहम किरदार होता है। चलिए बात करते हैं, यहीं पर ITI diploma degree basis पर वैकेंसी रिलीज की गई है। सैलरी आपका अप्रॉक्सीमेटली पच्चीस छब्बीस हज़ार के आसपास होगी, क्योंकि ये वैकेंसी एक तरह की संविदा तौर पे है, लेकिन संविदा भी, भी काफ़ी अच्छी टाइम तक आपको यहाँ पर रहने वाली है। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बात करते हैं कि एलिजिबल कौन-कौन होने वाला है, एलिजिबिलिटी कंडीशन कौन-कौन होंगे, सिलेक्शन प्रोसेस, एप्लीकेशन प्रोसेस वगैरह आपकी क्या होगी। लेट स्टार्ट नाउ. आगे बढ़ने से पहले सभी कैंडिडेट अगर ministry of defence HAL में जॉब करना चाहते हैं अलग-अलग सेक्टर में, वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपना ब्रांच जरूर कमेंट करके बता दें आपका कौन सा ब्रांच है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सो गाइज, ये है official limit, website Hindustan aeronautics limited की, और यहीं पर आपको मिल जाएंगे engagement of personnel various post पर tenure basis for posting to helicopter factory, जो कि तुमाकारू करके जगह है, यहीं पर पोस्टिंग है। इसकी फॉर्म जो है गाइस आज से शुरू हो चुकी है, लास्ट डेट 24 सितंबर 2023 तक होने वाला है, यानी जो भी फॉर्म अप्लाई करेंगे 24 सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब डॉक्यूमेंट्स को एंड डिटेल नोटिफिकेशंस को देखते हैं। सो, ये है official notification engagement of personnel under tenure basis, यानी कि वही आपका संविदा तौर पे ही है, बट संविदा आपका 4 ईयर की होने वाली है, कोई एक साल दो साल छः महीने की नहीं होगी, 4 ईयर की होगी। HAL जो गाइस नवरत्ना सेक्टर में लिस्टेड है, यानी कि एक एक पीएसयू जॉब है और आपकी जो जॉब लगेगी वो आपका पीएसयू में लगता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं क्या सर पीएसयू जो है वो गवर्नमेंट जॉब है कि नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट है कि नहीं। देखिए गाइस, पीएसयू और गवर्नमेंट जॉब में अंतर होता है। जी हाँ दोस्तों, इतना ध्यान रखना। अब बोलोगे सर HAL तो सरकारी नौकरी है। जी हाँ दोस्तों, सरकारी नौकरी है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है। एक होता है सेंट्रल गवर्नमेंट, जैसे आपका रेलवे, एसएससी, अदरवाइज आपका यूपीएससी हो गया, इस तरह की जितने भी सेक्टर है, कुछ बैंकिंग सेक्टर भी आता है, नॉर्मली कुछ आता है, बाकी बात वैसा नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट में। लेकिन काफ़ी सारी ऐसी पोस्टें एक पीएसयू है, यानी कि सेमी गवर्नमेंट है। लेकिन एक सच बताऊं, कभी भी ये सबसे तुलना मत करना आ, किसी भी डिपार्टमेंट की, जैसे कितने इंडस्ट्रियल एरियाज में जो भी वैकेंसीज आती है, HAL, DRDO, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, ये सब एक पीएसयू सेक्टर है। कुछ ही जैसे डीआरडीओ हो गया, ये सब क्या है, डीआरडीओ में हो गया आपका डिफेंस सेक्टर में काम करती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से लीड करती है। तो दोनों अलग होता है, पीएसयू जॉब अलग होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब अलग होता है। ओके, तो थोड़ा इसमें कंपैरिजन होता है अलग अलग। किसी को पसंद नहीं होता है पीएसयू जॉब, किसी को पीएसयू पसंद होता है, क्योंकि पीएसयू में सैलरी बहुत अच्छा खासा मिलता है भैया। उसके बाद देखो ये जो फॉर्म है एक तरह की टेन्योर बेसिस पे मैंने बता चुका हूँ, चार साल की आपकी संविदा होगी। फिलहाल जो भी है आप अप्लाई करें। वैकेंसीज को देखो, वैकेंसी सबसे पहले वैकेंसी निकल के आती है फिटर, सबसे ज़्यादा पोस्ट फिटर की रिलीज़ की गई है सेवनटीन, हालांकि ज़्यादा नहीं है लेकिन फिर भी जो भी वैकेंसीज आई है ज़्यादा ही है, सत्रह पोस्ट पर वैकेंसीज है। जहां पर अप्लाई करने के लिए अब यहां पर वायरी रखता है कि कौन अप्लाई कर सकता है। एनएससी क्लियर होना चाहिए भैया, ध्यान रखना, यानी कि नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट। अगर आपने टेंथ पास करके अप्रेंटिसशिप किया है थ्री ईयर की तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपने ITI कर रखी है और आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर अप्रेंटिसशिप क्लियर होना चाहिए, एनसीवीटी प्लस होना चाहिए। यानी आप ITI करके अप्रेंटिसशिप किए हो या फिर टेंथ पास करके अप्रेंटिसशिप किए हो तो दोनों के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। But any fresher is not applicable this post, यानी फिटर और इलेक्ट्रिशियन। नेक्स्ट इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी है पाँच, यहाँ पर भी सेम क्वालिफिकेशन से एनएससी थ्री इयर्स का या फिर NSC two years plus ITI। अब यहाँ पर क्या है कि अगर आपने ITI की कोर्सेज कर रखी है और एक साल का अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो बिल्कुल आप एलिजिबल हैं, अन्यथा tenth pass plus apprenticeship. Okay guys, तो ये चीज़ें समझ में आ चुकी होगी कि ये जो दो पोस्ट है अप्रेंटिसशिप कंपलसरी है और इंडियाज़ में काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो अप्रेंटिसशिप करके बैठे हैं, तो आप आराम से इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, आपके लिए ही पोस्ट निकाली गई है। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है store clerical and commercial assistant admin में, यहाँ पर चार वैकेंसीज है। डिग्री होनी चाहिए बीकॉम, बीएससी, बीबीए, बीएम या फिर बीसीएस वगैरह कर रखी हो under ten plus two plus three pattern के हिसाब से, तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है अकाउंटेंट में रिक्रूटमेंट दो पोस्ट है तो बीकॉम मांगी गई है, आप एलिजिबल होंगे। सिविल में रिक्रूटमेंट है तो रेगुलर थ्री ईयर की Diploma सिविल इंजीनियरिंग के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, सिविल के लिए वैकेंसीज है यहाँ भैया। नेक्स्ट वैकेंसी टेक्नीशियन में इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के वैकेंसीज है तो Diploma के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक, टेलीकम्युनिकेशन या फिर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंस्ट्रूमेंटेशन या फिर इलेक्ट्रिकल टेलीकम्युनिकेशन के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Massive opportunity for diploma student, सात पोस्ट पर इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए रिक्रूटमेंट है, जरूर अप्लाई करें। HAL डिपार्टमेंट एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट है। फिर से यहाँ पर मैकेनिकल की वैकेंसीज है तो Diploma मैकेनिकल इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। IT की रिक्रूटमेंट है तो Diploma कंप्यूटर साइंस या फिर IT के फील्ड के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए भी दो पोस्ट पर वैकेंसीज रिलीज की गई है। हाँ, वैकेंसी अच्छी खासी है, बट एक चीज़ है कि आपका संविदा के तौर पे वैकेंसी निकाली गई है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं एक चीज़ का ध्यान रहे, आपका डिग्री है जो कंप्लीट होनी चाहिए, कोई भी डिस्टेंस लर्निंग, ई लर्निंग जो कर रखे हैं, यानी कि डिस्टेंस लर्निंग, इंटरनेट लर्निंग, दूर से आपने पढ़ाई की है, जैसे ऑनलाइन इंस्टीट्यूट आजकल के डेट में ऑनलाइन यूनिवर्सिटी बहुत लॉन्च हो चुकी है, तो ये सब में अगर आप Diploma करते हैं तो एलिजिबल इसमें नहीं है। तो भैया जान लो, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी आजकल डेट में ऑनलाइन में जो बोलता है ऑनलाइन Diploma कीजिए घर बैठे, तो ज़िंदगी में मत करना, क्योंकि उससे कोई ज़्यादा बेनिफिट्स गवर्नमेंट फील्ड में नहीं मिलने वाली है भैया। प्राइवेट में मिल सकती है बट गवर्नमेंट में नहीं मिलने वाली, उसके वैल्यू बहुत कम है, तो ज़िंदगी में नहीं करना, ध्यान रखना अगर मेरी मानो तो। ओके, और एज लिमिट 18 साल से लेकर 28 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। 1 अगस्त 2023 को आपकी एज काउंट की जाएगी। रिलैक्सेशन 5 ईयर का एस टी एस सी के लिए और 3 साल का ओ बी सी वालों के लिए। इसमें से जो भी कैंडिडेट हैं रिस्पेक्टिव जो ऑर्डिनरी स्टेट आते हैं, जैसे कुछ डोमिसाइल होते हैं जम्मू कश्मीर के, अदरवाइज पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए, तो आपको 5 साल की एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन मिलेगी जे एन के वालों के लिए। देन पोस्टिंग, कहाँ पर पोस्टिंग होगी, तो हेलीकॉप्टर फैक्ट्री जो तुमाकारू है कर्नाटका में ही पोस्टिंग मिलेगी। बेंगलोर से सटा हुआ डिस्ट्रिक्ट है, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एज हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की जो हेडक्वार्टर है, जो फैक्ट्री है हेलीकॉप्टर डिवीजन की, वो बेंगलुरु है। सैलरी देखो, सैलरी कितनी मिलने वाली है, 4 साल की आपके पास पीरियड है, तो 4 साल में बेसिक पे देखो, पे स्केल 5 अगर आपको मिले सी फाइव के तौर पे तो 22,000 मिलेगी आपको पर मंथ। और डीए अगर एट के एप्लीकेबल रेट के हिसाब से एच आर ए पक्स मिलेगी 25% बेसिक्स पे, लमसम अमाउंट पंद्रह सौ रुपये medical fitness and benefit as a rule. तो ये सब लगा के अप्रॉक्सीमेटली 26,000 से लेकर 30,000 के बीच में आपकी सैलरी बन जाएगी। नेक्स्ट है डे 6 इन पर मंथ, इसमें आपको जो सैलरी मिलेगी अप्रॉक्सीमेटली 30 से 32,000 के करीब आपको यहाँ पर सैलरी पहुँच जाएगी, यानी जितनी भी सैलरी मिलेगी 1,000 इसमें एक्स्ट्रा जोड़ लो और क्या। ओके, तो ये पोस्ट है भाई, अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म जो आपको देख सकते हैं, रिमार्क्स, जितने भी कैंडिडेट हैं एक चीज़ का ध्यान रखें, जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा रिटन टेस्ट के माध्यम से होगा। The minimum percentage of marks score rate जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है, जैसे आई आपने कर रखा है Diploma, ITI, एनएसी, जो भी अभी अभी मैंने ट्रेड के हिसाब से बताया, तो अप्रॉक्सीमेटली मार्क्स 60% होना चाहिए और S T S C P W D के लिए 50%, तभी आप एलिजिबल हैं। ओके, Diploma, ITI जो भी है आपके पास या फिर डिग्रीज, तो जाओ जाकर अप्लाई करो। इसकी ऑनलाइन फॉर्म जो है स्टार्ट हो चुकी है और फॉर्म 24 सितंबर 2023 तक होने वाली है। फॉर्म आपका ऑनलाइन ही अप्लाई होगा और ऑल इंडिया की कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इतना याद रखें। होपफुली गाइस वीडियो यूजफुल लगी हो, कुछ डाउट है तो बेझिझक कमेंट करके आप बताना, मैं टोटली हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी मेरे द्वारा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। लाइक शेयर, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें।